Hello everyone, steno with arihant पर आपका स्वागत है। यह वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों कैंडिडेट्स के लिए यूजफुल होने वाली है, क्योंकि जो मैं आपको शॉर्ट हैंड की स्पीड को लेकर जो टिप्स देने वाला हूँ वो बहुत ही यूजफुल होने वाली हैं। आप इनका यूज़ करके देखेंगे, आपको ज़रूर इसका फ़ायदा मिलेगा। मैं इसे अपने एक्सपीरियंस और अपने टीचर्स के द्वारा जो मुझे सीखने को मिला है वही एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो जिन सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ये उनके लिए और भी ज़्यादा यूजफुल होने वाली हैं। कई बार ये आता है कि मैं भी एक टीचर हूँ, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स मेरे पास ऐसे आते हैं जो कि शॉर्ट हैंड की बेसिक्स चीज़ों को नहीं करते, जिसकी वजह से वो एक स्पीड पर आकर रुक जाते हैं। तो आज मैं आपको कुछ इसी तरह की कुछ बातें बताऊंगा जो आपकी शॉर्ट हैंड स्पीड को इंक्रीज करने में हेल्प करेंगी। सबसे पहले मैं बात करता हूँ शॉर्ट हैंड पैड। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, स्क्रीन में दो तरह के मैंने शॉर्ट हैंड पैड दिखाए हुए हैं। एक की साइज छोटा सा छोटा है और एक थोड़ा सा बड़ा है। अब आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर जो ये शॉर्ट हैंड पैड दिख रहा है, ये एसएससी स्किल में प्रोवाइड किया जाता है। ये मेरा 2020 का जो स्किल हुआ था उसकी की मैंने rti से जो कॉपी मंगाई थी वो आप देख पा रहे हैं। इस साइज में शॉर्ट हैंड पैड रहता है। तो पहला जो मेरा पॉइंट है वो है short hand pad. Short hand pad का आपको हमेशा यूज करना चाहिए, इससे आप एक हैबिचुअल हो जाते हैं। बहुत सारे लोग कॉपी में प्रैक्टिस करते हैं, तो मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप शॉर्ट हैंड पैड का यूज करें, ताकि आपका एक हैंड जो है आपका कहाँ तक जाना है और कहाँ से आपको रिटर्न आना है उसका एक हैबिचुअल हो जाता है, जो कि क्योंकि स्किल में एक एक सेकंड बहुत कीमती होता है, तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहता है। उसके अलावा आप देख पा रहे हैं इसकी जो लेंथ और इसकी जो विड्थ है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, तो बहुत सारे कैंडिडेट्स उसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट्स इसको टू पार्ट्स में। मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप टू पार्ट्स में ही डिवाइड करके लिखिए और ताक और उसके बाद आप अपने हैंड्स को हैबिचुअली बनाइए। चलिए, तो पहली बात होती है शॉर्ट हैंड पैड का यूज करें। दूसरा बात आता है पेन या पेंसिल। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि एसएससी में या अदर एग्जाम में हम पेन से लिख सकते हैं। बिल्कुल आप किसी से भी लिख सकते हैं, आप पेन से भी लिख सकते हैं और पेंसिल से भी। मैं अपना बताऊं तो मैं पेन यूज करता हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पेंसिल से चीज़ों को करेक्ट किया जा सकता है, तो मैं मानता हूं कि वैसे भी आपकी कोई शॉर्ट हैंड चेक नहीं करता, आपको पढ़ना है और पेन एक फ्लो देता है, टूटने का डर नहीं रहता। वैसे पेंसिल भी नहीं टूटते चलाने वालों को तो, लेकिन मैं जो मानता हूँ पेन से एक अच्छा फ्लो बनता है, आप जरूर ट्राई करें, ये मेरा एक्सपीरियंस है।
तीसरी बात आती है कंफर्टेबल स्पीड से ज़्यादा पे लिखें। जैसे आपकी यदि प्रॉपर आप 80 वर्ड पर मिनट पर पूरा मैटर बिल्कुल क्लियर लिख लेते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप 85 पर लिखें। जब तक आप हायर स्पीड हायर स्पीड पर लिखने की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आपकी स्पीड इंक्रीज नहीं होगी। लोगों को क्या लगता है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर लेते हैं, जैसे आप 80 पर लिख रहे हो आप 100 ट्राई करो, ऐसा नहीं करना है। जिस भी स्पीड पर आप हो उससे आपको 5 वर्ड पर मिनट बढ़ाकर लिखने की प्रैक्टिस करनी चाहिए, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। उसके बाद मैं बात करूं, जो मेरा चौथा पॉइंट है वो है, आप एसएससी यदि स्किल देते हैं या किसी भी स्किल में देते हैं तो नॉर्मल स्पीकर का यूज़ होता है। तो मेरा जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि आपको ईयरफोन का यूज़ बंद कर देना है। क्या होता है कि जब अपन ईयरफोन का प्रयोग करते हैं तो ईयरफोन से देखने में ये आता है कि अपन बहुत ज़्यादा उस चीज़ में कंसंट्रेशन ज़्यादा कर पाते हैं, जबकि स्पीकर जब बजाते हैं आप बिना विदाउट बिना उसके अपन लिखते हैं ईयरफोन के, तो क्या होता है कि अपना कंसंट्रेशन कहीं ना कहीं भंग होता है। तो इसलिए इस चीज़ की भी हैबिट आपको डालनी चाहिए। आपको स्पीकर, यदि स्पीकर अवेलेबल नहीं है तो आप डायरेक्ट मोबाइल के थ्रू लिखिए, डायरेक्ट विदाउट ईयरफोन। कई इस चीज़ की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती है, लोगों को इसकी कंप्लेंट रहती है, तो ये भी आपकी कंसंट्रेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। पांचवा पॉइंट जो आता है पॉजिटिव अप्रोच। कई बार ये होता है कि हम एक माइंडसेट बना के बैठते हैं कि यार हम एडिटोरियल लिखने वाले हैं, हम ये डिफिकल्ट मैटर लिखने वाले हैं, ये चीज़ माइंड में नहीं आनी चाहिए। एक अच्छा शॉर्ट हैंड लिखने वाला वही कहलाता है जो इस चीज़ को नहीं सोचता। जो बोलना है बोल लीजिए, हम लिखने को तैयार हैं। तो माइंडसेट ऐसा होना चाहिए, अरे जो बोलना है बोलो, हम लिखेंगे, हम ट्राई तो कर ही सकते हैं ना। यदि आप पहले ही सोच लेंगे कि भाई हमें हिमालय चढ़ना और देख के ही डरने लगेंगे तो आप कभी हिमालय नहीं चढ़ पाएंगे। तो इसलिए हमेशा आपको ट्राई करना है कि थोड़े से डिफिकल्ट मैटर की तरफ लिखने को जो लोग डरते हैं, मैं उनको सजेशन यही दूंगा कि आप थोड़े से हार्ड मैटर लिखने की हैबिट डालिए। दस दिन पंद्रह दिन आपको परेशानी होगी, लेकिन उसके बाद जब आप उसके हैबिचुअल हो जाएंगे तो आप उन्हें ईजिली लिख पाएंगे और फिर आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस आएगा ना, आप किसी भी एग्जाम को फेस कर सकते हो। तो पॉजिटिव अप्रोच का होना बहुत ज़रूरी है। आप किसी माइंडसेट के साथ नहीं बैठ सकते। जैसा कि देखने में आता है लोग कि रामधारी से नहीं बोलेगी, इसको लेकर परेशान है। अरे आप स्टेनो सीख रहे हैं, यदि आप स्टेनो सीख रहे हैं तो आप तो कहीं से बोले, आप इतनी प्रैक्टिस कीजिए ना कि कहीं से बोले। ऐसा तो है नहीं कि एसएससी कोई लीगल मैटर दे दे, ऐसा भी नहीं होगा। इसलिए आप इन चीज़ों को ध्यान रखें कि पॉजिटिव अप्रोच होना बहुत ज़रूरी है। मन से यदि आप पॉजिटिव नहीं होंगे, आप अंदर से डरे हुए होंगे, तो आप कितना भी इजी मैटर हो वो भी आप अपनी जिस स्पीड पर आप कर पा रहे हैं वे आप नहीं कर पाएंगे। इसके बाद जो मैं बात करूं, आपको डेली dictation में क्या करना है और क्या करना चाहिए।
वन मंथ अभी जैसे स्किल के लिए और यदि नहीं भी है तो मैं ये अप्रोच बता रहा हूँ कि डेली आपको चार से पाँच dictation लेनी चाहिए, जिसमें दो पैसेज अनसीन और तीन पैसेज जो आप सीन कर चुके हो। लेकिन सीन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज सुबह अपन ने उसको सीन करके लिखा है, आज दोपहर में उसको रिकॉर्ड करके लिख लें। थोड़ा सा फिर एक दो दिन, तीन चार पाँच दिन का गैप मिनिमम लेना चाहिए, ये मेरा सजेशन है। उसके अलावा जिसमें आप पर डे जो पाँच dictation लेंगे उसमें दो dictation को आपको ट्रांसक्राइब करना चाहिए और तीन dictation जो आपने लिखी है, ऐसा नहीं है कि उनको लिख के छोड़ दो। जितनी भी जो अदर dictation है, यानी तीन जो dictation अपन अलग लिख रहे हैं, उनको आपको सबको रीड करना है। और रीड करते हुए किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो मेरा पॉइंट नंबर नेक्स्ट होगा। जैसे रीडिंग टाइम में अपन क्या करते हैं, उसको पढ़ लेते हैं। बहुत सारे वर्ड्स डिफिकल्ट वर्ड्स हो सकते हैं, बहुत सारे इजी वर्ड्स हो सकते हैं जो आपने dictation में बनाते टाइम आपने आउटलाइन गलत बना दी, आप उनको नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो मैं आपको यह सजेशन दूंगा कि जब भी आप रीडिंग करें, जिस भी आउटलाइन को पढ़ने में आपको डिफिकल्टी आती है, आप उसको अंडरलाइन करें। उसको एक बार जैसे ही आप रीडिंग कंप्लीट हो, उस जो आपने अंडरलाइन किए हुए वर्ड्स हैं उनकी आप दो दो चार चार लाइन जरूर प्रैक्टिस कर लें। कितनी ही इजी आउटलाइन हो, यदि आप उसको एक बार में नहीं पढ़ पा रहे हैं तो एक बार उस पर आप थोड़ा सा हाथ चला लें। उसके बाद बात करूं कि जो हार्ड वर्ड्स आते हैं, डिफिकल्ट वर्ड्स जैसे कहना चाहिए, जो आते हैं, जैसे नए वर्ड्स भी हो जाते हैं कई बार, तो उनके लिए आप प्रॉपर लिखें, उनकी प्रैक्टिस करें, उनकी आउटलाइंस बनाएं। यदि आपको नहीं आती तो आप अपने टीचर्स से लें या फ्रेंड्स से लें। इस तरह से आप उनकी प्रैक्टिस करें, उसके बाद आप आगे बढ़ें। ऐसा नहीं है कि हमने केवल dictation लिख ली और डिफिकल्ट वर्ड्स पे अपन काम नहीं कर रहे हैं, अपनी गलतियों पर यदि आप काम नहीं कर रहे हैं तो आप इंक्रीज नहीं कर पाएंगे अपनी स्पीड को। उसके बाद बात आती है रीडिंग करते टाइम एक और प्रॉब्लम आती है, बहुत सारे लोग लिख लेते हैं लेकिन पढ़ नहीं पाते। उसका रीज़न ये होता है कि बहुत सारे लोग आउटलाइंस बहुत ज़्यादा शॉर्ट करने के चक्कर में रहते हैं। मैं कभी सजेस्ट नहीं करता कि आप आउटलाइंस बहुत ज़्यादा शॉर्ट करें। शॉर्ट करना है लेकिन ऐसा जिसे आप पढ़ पाएँ। 80 वर्ड पर वालों के लिए मैं सजेशन दूंगा कि भाई वो तो एक प्रॉपर भी लिखते हैं, तो 100 वर्ड वालों के लिए प्रॉपर वर्ड छोटे करने की अपेक्षा आप वाक्यांश का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए। ज़रूरत से ज़्यादा शब्दों को जोड़ने की कोशिश भी मत कीजिए। कई बार देखने में आता है कि कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा वर्ड्स जोड़ देते हैं लेकिन जब रीडिंग करते हैं तो वो चीज़ पढ़ ही नहीं पाते। तो इसलिए इन चीज़ों का भी से अपन को बचना है कि अपन को ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर लिखना है। जितनी साफ सफाई से आप आउटलाइन बनाने की हैबिट डालोगे उतना क्लियर आपका जो रीडिंग टाइम है वो कम होगा, क्योंकि देखने में यही आ रहा है कि लोग लिख पा रहे हैं लेकिन उसको रीड नहीं कर पा रहे। तो उसका सबसे बड़ा कारण होता है कि आप सफाई से नहीं लिखते। और लोग कहते हैं कि सफाई की क्या ज़रूरत है। मैं कहता हूं कि जितनी आप सफाई से लिखेंगे उतनी क्लियरिटी से आप उस आउटलाइन को पढ़ पाएंगे। अगला पॉइंट आता है एक और पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट मैं आपको बता दूं, जब भी अपन लिखते हैं, सफाई से मेरा सेंस ये नहीं है कि भाई आप आकृति की डिजाइन अच्छी बना रहे हो, आकृति साफ दिखनी चाहिए जो आप बना रहे हो वही। ये नहीं है कि लिखना अपन को शाह है वो टा लग रहा है, मतलब एक प्रॉपर जो उसका वर्ड होता है वो ऐसा बनना नहीं चाहिए कि भाई कहीं भी भाग रहा है, वो एक चीज होती है। दूसरी चीज, आउटलाइन बहुत पास पास होनी चाहिए सफाई से, जिससे आपको आउटलाइन पास पास बनाने का मेरा मतलब है कि ऐसा नहीं है कि बहुत दूर दूर हाथ फेंक रहे हैं, क्योंकि जितना आप टाइम बचा सकते हो, आप अपने पेन को एक वर्ड लिखा, मैं जाता हूं, मैं लिखने के बाद जाता के लिए आपको बहुत ज्यादा दूर नहीं जाना, पास में आपने लिखा तो उससे क्या होता है कि आपको लंबा लंबा हाथ नहीं फेंकना, आपको पेज चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यही है कि आप पास पास लिखें, ये भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहती है। बहुत सारे लोग इस चीज़ को नहीं ध्यान देते, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसी में आती है। उसके अलावा एक सजेशन ये भी दूंगा, बहुत सारे लोग पेन को बहुत ज़्यादा टाइटली पकड़ते हैं, उनके लिए सजेशन मैं ये दूंगा कि पेन को ओनली दो फिंगर्स के थ्रू पकड़ने का प्रयास करें और जो मिडिल फिंगर होती है उस पर पेन को रखें। उस पर पेन को रख के ओनली उसको सहारा दिया जाता है। फिंगर्स आपके थंब और थंब के जो साइड वाली फिंगर है उसके थ्रू ही आप पेन को पकड़ें और मिडिल फिंगर पर केवल पेन को सहारा दें। पेन को बहुत हल्के हाथों से पकड़ना चाहिए, इतना हल्का भी नहीं पकड़ना कि पेन गिर जाए या पेंसिल गिर जाए। जितना आप हल्के से लिखेंगे आपका हाथ कम दर्द करेगा, आपका हाथ का फ्लो सही बनेगा, आपकी आउटलाइंस बहुत कंफर्टेबल बनेंगी। आप इस चीज़ को जरूर ट्राई करें। बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं, जब मैं कोचिंग पढ़ाता हूँ मेरे कैंडिडेट्स ये गलतियां करते हैं। ये छोटी छोटी चीज़ें आपकी स्पीड को बढ़ाने में हेल्प करती हैं जिन पर आप ध्यान नहीं देते। उसके बाद बात करूं आखिरी पॉइंट पे कि आपको वाक्यांश का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना है। अदर वर्ड्स ऐसा नहीं है कि नए नए वर्ड्स हैं उनको आप जोड़ने में लगे हुए हो, वाक्यांश को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ें, उससे आपकी स्पीड इंक्रीज होगी। और लास्ट में मैं यही कहूँगा कि जो न्यू आउटलाइंस आती हैं dictation में उनको कैसे लिखें और उनको रीडिंग टाइम में कैसे उठाएं, उसके लिए आपको जैसा मैं बता चुका हूँ पॉजिटिव अप्रोच, माइंडसेट आपका क्लियर होगा, आपका फोकस यदि इस dictation को लेकर होगा तो क्या होता है कि हमेशा यदि बहुत बड़ा वर्ड्स कोई आता है तो उसके लिए आपको ये होता है कि उसका इनिशियली वर्ड तो आप वहां से बना के चलें। जैसे मैं एक एग्जांपल दूं, मदन मोहन मालवीय, तो आपने केवल मद भी लिखा और लास्ट में मलय लिख दिया, तो उससे क्या है कि मदन से आप इसको जब पढ़ेंगे, रीड करेंगे तो आप उसको उठा पाएंगे। तो आप इनिशियली वर्ड बनाते हुए चलें। यदि आपको ऐसा कोई प्रॉपर नाउन दिखता है तो आप उनके इनिशियली वर्ड बना लें और जैसे ही dictation एंड होती है आप उन वर्ड्स को वहां पे हाईलाइट कर लें ताकि आप एक बार में उन चीज़ों को उठा पाएं। ये है। और बाकी किसी एक दो वर्ड के चक्कर में कई बार ये होता है कि अपन आगे की पूरी लाइन की लाइन खराब कर लेते हैं, ऐसा आप लोगों को नहीं करना है। इसके अलावा मैं बता दूं हिंदी वालों के लिए रामधारी खंड एक आप सबसे पहले फिनिश करें। उसके बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मेवाड़ की dictation जरूर लिखें। थोड़ी सी हार्ड है, लेकिन आपको यदि आपने वो कर ली तो मैं ये मानता हूं कि एसएससी एग्जाम में आप बिल्कुल ही कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, आपको कोई भी चिंता नहीं होगी, वो पैनिक सिचुएशन जो बन जाती है लोगों में वो नहीं होगी। उसके अलावा यदि आपने मेवाड़ कर ली है, फिर आप रामधारी खंड दो की तरफ देखें। और हंड्रेड वालों के लिए सजेशन ये दूंगा कि आप रामधारी, मेवाड़ और आनंद मासिक पत्रिका जरूर करें। और उसके अलावा यदि ये आप सब लोग, ये सभी बुक्स आप लोग कर चुके हैं तो उसके बाद आपको कंटिन्यू प्रतिदिन एक एडिटोरियल लिखना चाहिए, चाहे आपका स्किल हो या नहीं हो। आप कभी भी किसी भी स्किल में बैठने से डर नहीं लगेगा आपको। यही मेरे कुछ पॉइंट्स थे जो मैं आपको बता चुका हूं। इसके अलावा हमारे चैनल पर आपको मेवाड़ी dictation कराई जा रही है, हंड्रेड वालों के लिए आनंद मासिक पत्रिका कराई जा रही है और ENGLISH DICTATION के लिए केसी और progressive dictation कराई जा रही हैं। सेम जो मैंने बताया है ENGLISH वाले भी फॉलो कर सकते हैं और हिंदी वाले भी फॉलो कर सकते हैं। ये जो मैंने चीज़ें बताई हैं वो दोनों को लेकर हैं, किसी एक को लेकर नहीं है। इस तरह की आप चीज़ें ज़रूर यूज़ करें जो आपकी एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। और यदि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और फीडबैक ज़रूर बताएं। यदि आपके लिए वीडियो पाँच परसेंट भी यदि यूजफुल रहे तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें लगता है कि हम किसी के हेल्प कर सके, तो यही आपका सपोर्ट हमें चाहिए होता है। चलिए तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। और इसके साथ एक और इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं, किस एसएससी किस तरह से इवैल्यूएशन करता है, किस तरह से एग्जाम प्रोसीजर होता है, उस पर मैं एक बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो लेकर आने वाला हूं जिसमें आप वो सभी चीज़ें प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए तो।